नमस्कार दोस्तों मेरे ना में अनुरूत और आप देख रहे हो आने एक्स एंगेर्सम सफ्ट्वेर अभी जो मैं इस वीडियो में लेके आ रहा है हूँ यह इजी जेटेक जो भी वान बॉकस है उसको हम Z3x EMC मैनेजर से करेंगे और यह जो पराबर काम करता है कोई भी इस्यों नहीं आता है बहुत अच्छे से यह प्रोग्रम किया है इस बॉक्स को जो ओल्ड बॉक्स भी काम आया और नया जो बॉक्स उसमें भी अच्छे से काम करता है फ़रक इतना है कि सिफ बहुत अच्छे स्पीड आता है और है थोड़ा कब स्पीड आता है इसे पी और एड़ाण से यूजबी से से में सेम तो सेम काम करता है अभी मैं आज जो दिखाने वाले हूँ एक ए माइक का फोन इसमें क्योंच में वह ख जो आफ करोंगा यूजबी से चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कॉमेंट शेर करिए देखते ले वीडियो को कैसे कामने होता है पुछाई पुछाइब कामने हो चेका है झाल झाल देखिए इसमें जो MI अकॉंट हटने का तरीका है वो थोड़ा डिफरेंट है यह आपको प्रिसिस्ट फ्रेमवार के फाइल में से प्रिसिस्ट फाइल को राइट करना पड़ेगा प्राटिशन में जाके जास्ट फाइल को फ्रिसिस्ट फाइल को ओवर्राइट कर देना पड़ेगा तबी आपका MI अकॉंट रिसेट हो जाएगा देखें प्रिसिस्ट फाइल डाइट हो गया अभी सेट को अन करके चेक करेंगे कि MI अकॉंट रिसेट हुआ है नहीं और मैं एक बार रिकनेट करके देख लेता हूँ कि MI अकॉंट के स्टेटस क्या दिखाता है सॉप्टेर की इंपॉर्मेशन में देखें स्टेटस में जो MI क्लाउड का इंपॉर्मेशन दिखा रहा था आभी हो नहीं है इसका मतलब हमार्य MI अकॉंट रिसेट हो गया झाल झाल में आभी हो यह झाल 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 वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कोमेंट शेयर कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्रेब कर देना थैंक्स पर वाचिंग गोडब्लेस यौल